So hello my beautiful souls, welcome to my channel People Tarot. So guys, कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे हो, अगर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेकर आ गई हूँ। आपका सोल और life purpose क्या है, ओके? आपको अपनी लाइफ, इस LIFETIME में आप क्या करने आए हो, क्यों आपको भेजा गया है आपको इस धरती के ऊपर, ओके? एंड इस अर्थ का मिशन क्या है आपका, एंड इस लाइफ की, ये आपकी लाइफ जर्नी कैसी रहेगी, एंड इसमें क्या क्या ऑब्स्टिकल्स आएंगे, एंड क्या क्या लेसन्स आपको लर्न करने पड़ेंगे। सो गाइज ये सब चीज़ें हम देखेंगे, ओके। सो सबसे पहले गाइज आपको अपने लिए पाइल पिक करनी है, ओके। अगर आपका बर्थ मंथ जनवरी, मार्च, जुलाई, मई, सितंबर एंड नवंबर में से है तो गाइज आप फर्स्ट पाइल पिक कर लीजिएगा, ओके। एंड अगर आप अपने लिए इंट्यूटिवली पिक करना चाहते तो गाइज तो भी ऑप्शन है आपके लिए। यहाँ पे विजडम कार्ड है गाइज, ओके। यहाँ पे आपके लिए विजडम है तो आप इस कार्ड को भी पिक कर सकते हो। सो, अगर आप इस कार्ड को पिक नहीं करना चाहते हो, इसको हैरोफेंट कार्ड भी है ये गाइज, ओके। टैरो से हैरोफेंट कार्ड को भी बोला जाता है। सो, अगर आपके बर्थ मंथ है फरवरी, अप्रैल, जून, अगस्त, अक्टूबर एंड दिसंबर, सो आपके लिए सेकेंड पाइल। एंड अगर आप पावर कार्ड को पिक करना चाहते हो तो गाइज आप पावर कार्ड को पिक कर सकते हो, ओके। सो आपके लिए सेकेंड पाइल, आप इंट्यूटिवली भी पिक कर सकते हो अपने लिए कार्ड। सो गाइज अगर आप न्यू हो चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, बेल आइकन को दबा दीजिए सो that आपको आने वाले नोटिफिकेशंस मिलते रहें, ओके। एंड ऑल पे सेट कर दीजिए। सो गाइज अगर आप इंस्टाग्राम पे हो तो वहाँ पे फॉलो कर सकते हो, ओके। एंड अगर आप रीडिंग लेना चाहते हो अपने लिए पर्सनल रीडिंग, सो ये जनरल रीडिंग होगी जो भी हम करेंगे। अगर आप अपने लिए पर्सनल एंड पेड रीडिंग लेना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पे डीएम करिए यहाँ गाइस, क्योंकि डीएम का लिंक गाइस डिस्क्रिप्शन में होगा, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट अबव। एंड ऑल्सो वहाँ पे आपके लिए, अ, प्राइजेस भी मैंने बता रखे हैं। सो अगर आपको ठीक लगे प्राइजेस तो आप ले सकते हो रीडिंग। बाकी, अ, मैंने बहुत मतलब सटीक से रखे हैं, ठीक है, नॉर्मल प्राइजेस रखे हैं, ज़्यादा हाई प्राइजेस नहीं रखे हैं। सो अगर आप रीडिंग लेना चाहो तो welcome है गाइस, ठीक है। एंड अभी देख लेते हैं आपके लिए फर्स्ट पाइल के लिए कैसा है आपका life purpose, क्या है आपका life purpose, आप इस अर्थ के ऊपर क्यों आए हो, ठीक है, कौन कौन से लेसन्स आपको लर्न करने पड़ेंगे इस अर्थ के ऊपर रहकर, एंड कौन कौन सी ऑब्स्टिकल्स आने वाली हैं आपकी लाइफ में। सो, आपके सामने अगर आपका बर्थ मंथ है जनवरी, मार्च, मई, जुलाई, सितंबर एंड नवंबर, सो गाइस देख लेते हैं एंड आपके life purpose क्या है।
एंड गाइज यहाँ पे आपने विजडम कार्ड को अगर पिक किया है तो गाइज इस कार्ड के थ्रू मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आप लोग बहुत ही ज़्यादा नॉलेज गेन करने आए हो या आप टीचिंग करने आए हो, यहाँ पे टीचर बन सकते हो, आपका ये life purpose हो सकता है, ठीक है। या गाइज आप जैसे इसके हाथ में ना बुक है, मैं इससे यहाँ पे एस्ट्रोलॉजर भी बता सकती हूँ, ठीक है, टीचर भी बता सकती हूँ, ठीक है। एंड जिसको नॉलेज होती है, बहुत सारी बुक्स रीड करनी पड़ती हैं, आप बहुत हाईएस्ट स्टडी तक भी जा सकते हो कि इस LIFETIME में। एंड यहाँ आपका विश है कि जैसे यूपीएससी वगैरह से हायर एग्जाम्स देने की भी इच्छा आपके अंदर रहेगी इस LIFETIME में। एंड यहाँ पे डॉग है, आपके पास ज़रूर डॉग होगा, चाहे ब्लैक है चाहे वाइट है चाहे जो भी कलर का है, डॉग आपकी बहुत हेल्प करने वाला है, आपको हैप्पी रखने वाला है, ओके। सो हमारे पास भी गब्बर है, ठीक है, हमने उसका नेम ना गब्बर रखा है। सो बहुत छोटा सा है अभी, तो डेढ़ मंथ का है अभी, ओके। सो अगर मेरा मन हुआ तो मैं डालूँगी इंस्टाग्राम के ऊपर उसके लिए स्टोरी, ओके, यहाँ कोई पिक डाल दूँगी उसकी। सो यहाँ पे लोग भी खड़े हैं, घर दिख रहा है। सो ये शादी का भी कार्ड होता है, ठीक है। So I don't know why but आप शादियाँ करवाने वाले जैसे होते हैं ना बिचौले, सो वो भी बन सकते हो, ठीक है। या कोई ऐसी मतलब आप नॉलेज, लोगों को नॉलेज जैसे बांटने वाले लोग होते हैं ना, वो हो गए। लाइक जैसे यूट्यूब पे मोटिवेटर्स होते हैं, ठीक है, लाइक संदीप महेश्वरी जी, सो वैसे ही आप लोग हो सकते हो। मतलब मैंने वो नेम बताया जो जाना पहचाना है, सब लोग ही जानते होंगे उनको। सो गाइस सबसे पहले है king of pentacles, okay. So of course अगर आपके पास विजडम होगी तो पैसा तो आप बहुत ही ज़्यादा कमाने वाले हो, ठीक है। ओके, जस्टिस सी दिस, यहाँ पे कानून से रिलेटेड कोई जॉब हो सकती है आपकी। Queen of pent, O M G guys, यहाँ पे king of pentacle and queen of pentacle दोनों ही डिवाइन काउंटर पार्ट्स आ चुके हैं, ओके। सो यहाँ पे है queen of cups, okay, the world, six of cups. Wow guys, बहुत ही अच्छे ब्यूटीफुल कार्ड्स आ रहे हैं आपके लिए, okay. Nine of pentacles, nice. So queen of pentacles and minor arcana ही होता है एक तरह से, nine of pentacles, six of swords, okay, move on, three of cups. यहाँ पे गाइस दो कार्ड गिरे हैं, ये लूं या ना लूं आप ही बता दीजिए, ठीक है, बट आप कैसे बता पाओगे। सो यहाँ पे हायरोफेंट है एंड फोर ऑफ पेंटिकल्स भी यहाँ पे गिरे हैं नीचे।
Five of pentacles, okay. So guys, मैं आपको पहली बात बता देना चाहती हूँ, आपकी डेस्टिनी बहुत बड़ी है, बहुत ही ज़्यादा रिच रिच बनने वाले हो, या आप ऐसी फैमिली में ही जन्म लेने वाले हो जो बहुत बड़ी फैमिली है, ठीक है। या तो बड़ी फैमिली वैसे हो सकती है, या आप बहुत अच्छी फैमिली में, पैसा जिसके पास बहुत ज़्यादा हो वैसी फैमिली में जन्म लेने वाले हो, या अगर जन्म नहीं लिया है, मतलब इतना होगा उनके पास, मम्मी पापा के पास आपके या दादा दादी, कि जितना आप लोग अपनी लाइफ में रिच कहला पाओ, ठीक है, गुजारा कर सकते हो, वो ज़िंदगी काटनी है वो नहीं, उससे ज़्यादा ही होगा आपका इस LIFETIME में। अगर अभी तक नहीं है तो आने वाले टाइम में तो ज़रूर हो जाएगा। एंड अगर तब भी नहीं है तो गाइज आफ्टर मैरिज तो पक्का ही पक्का है, because यहाँ पे किंग ऑफ पेंटिकल्स है, क्वीन ऑफ पेंटिकल्स है। आपके जो पर्सन है वो आपके लिए बहुत भाग्यशाली रहने वाले हैं, ओके, आपके डिवाइन काउंटर पार्ट होने वाले हैं वो। एंड जो आपके डिवाइन काउंटर पार्ट रहेंगे वो भी आपके ही साइन के होंगे। अगर आप टॉरस हो गए, कैप्रिकॉर्न साइन के हो, because यहाँ पे अर्थ साइन बहुत दिख रहा है and water sign, okay, earth and water का मिक्सचर बहुत ज़्यादा दिख रहा है यहाँ पे। सो ऑफ कोर्स अगर धरती है उसके ऊपर पेड़ लगाओगे, अर्थ साइन, ठीक है, एंड उसको पानी दोगे, वाटर साइन, ठीक है, पानी दोगे तो वो ग्रो ही करेगा ना, तो ऑफ कोर्स वही चीज़ यहाँ पे बन रही है। सो अर्थ एंड वाटर का मिक्सचर हो सकते हो आप लोग। यहाँ पे डिवाइन काउंटर पार्ट्स आ चुके हैं, डेस्टिन पार्टनर आ चुके हैं, तो ऑफ कोर्स आपकी शादी के बाद आपका भाग्य उदय होने वाला है, ये यहाँ पे पक्का पक्का दिख रहा है। एंड ये आपका life purpose भी है इस LIFETIME में कि यस आपको शादी के बाद ही सब कुछ मिलेगा। जस्टिस है यहाँ पे गाइस, लीगली हर एक काम करते हुए दिख रहे हो आप लोग, एंड लाइक फैमिली को मनाकर, अगर लव मैरिज भी करते हैं फैमिली को मनाकर, एंड जो भी आपके पर्सन है आपके Soulmate होने वाले हैं, लॉन्ग डिस्टेंस से होंगे वो आपके पर्सन, ठीक है, आपसे बहुत मतलब लॉन्ग डिस्टेंस से ही रहे होंगे आपके पर्सन, शॉर्ट डिस्टेंस नहीं होगा आप दोनों में। एंड क्या पता आप लोग ऑनलाइन ही मिलो, ठीक है, या किसी ऐप पे मिलो, जैसे ऐप्स होती हैं बहुत सारी। सो यहाँ पे हायरोफेंट है, सो यहाँ पे हायरोफेंट का कार्ड है। ऑफ कोर्स यहाँ पे अरेंज मैरिज भी दिख रही है, लव भी दिख रही है, दोनों ही लव कम अरेंज हो सकती है। मैंने आपको कहा ना कि मना कर, घर वालों को मना कर शादी करना चाहते हो आप दोनों ही, ओके। सो उसका मीनिंग यही हुआ। एंड यहाँ पे क्या है गाइस, हायरोफेंट टॉरस साइन के हो सकते हो आप या आपके person, Taurus sun moon rising and north node में किसी भी साइन में दोनों के ही हो सकता है, या फिर नाइन ऑफ पेंटिकल्स है, दोनों ही इंडिपेंडेंट दिख रहे हो, ठीक है, कुछ ना कुछ कमाते होगे अपनी लाइफ में एंड डोनेशंस भी करते होगे, भगवान के नाम का भी निकालते होगे, सो that आपके जो कर्म है ना वो अच्छे बने ही रहें। एंड आप दोनों का ही कोई ना कोई बिजनेस भी हो सकता है, ठीक है, बिजनेस भी कर सकते हो साथ में मिलकर। एंड आपका ये life purpose भी हो सकता है, आपका सोल पर्पस भी हो सकता है। ऑब्स्टिकल्स गाइस ये आ सकती हैं।
कि आप दोनों को एक दूसरे का साथ देना पड़ेगा। जैसे कहते हैं ना कि चाहे लाइफ में पैसा हो ना हो, अगर एक टाइम पैसा है तो दूसरे टाइम नहीं है, तो गाइस उस दूसरे टाइम में जो नहीं है ना उसमें भी एक दूसरे का साथ देना। सो, अगर कोई ऑब्स्टेकल्स आती हैं तो उसमें भी आपको लेसन्स लर्न करवाए जाएंगे कि यस, साथ देना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, चाहे आपके पति है, चाहे आपके पर्सन है, चाहे आपकी मम्मा पापा हैं, ठीक है। सो ऑफ कोर्स सिचुएशन से भागना नहीं है, सिचुएशन से लड़ना है हर टाइम, ठीक है। लड़कर ही जीतते हैं इंसान, ठीक है, हर कोई। लाइक अगर आप स्टडी ही नहीं करोगे, अगर आप स्ट्रगल ही नहीं करोगे, अगर आप उस चीज़ से लड़ोगे ही नहीं तो कैसे आगे बढ़ पाओगे, ओके। सो वही चीज़ दिखाई जा रही है। यहाँ पे मूव ऑन का कार्ड है, मूव ऑन करने के लिए कहा जा रहा है आपको, मतलब ज़्यादा ओवर थिंकिंग नहीं करनी है। जहाँ पे खर्चा होना है वहाँ तो होना ही है, वहाँ पे सेविंग करने का क्या ही फ़ायदा गाइस। आप यहाँ पे सेविंग करते हुए भी दिख रहे हो बहुत सारी, ठीक है। तभी यहाँ किंग एंड क्वीन की सिचुएशन आई है दोनों की ही। एंड यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि सेलिब्रेशन करते हुए दिख रहे हो, बहुत सारे सेलिब्रेशंस होने वाले हैं आपकी इस life purpose में। ये भी लिखा है कि आप इंजॉय भी करोगे, ये नहीं कि हर टाइम आपको अपनी लाइफ में यही सब चीज़ें दे सोचनी है कि यस कब सेविंग करनी है कब नहीं। इंजॉय भी बहुत करने वाले, सेलिब्रेशंस आने वाले हैं बहुत सारे आपकी लाइफ में, okay. And financial constraints, see this, यहाँ पे फाइव ऑफ पेंटिकल्स वही आया है। आप सोचते हो, नेगेटिव सोच रहे हो या फिर कि आपका मनी ख़त्म हो जाएगा, आपको नहीं खर्च करना है, सो आपको कहा जाए खर्च करिए, okay. Women holding a coin, see this, फिर से क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है ये, okay. So door to personal healing and happiness, okay, all tied up. So यहाँ पे वुमेन होल्डिंग अ हार्ट भी आ चुका है गाइज आपके लिए, ओके। दो वुमेन्स आ चुके हैं। ओ एम जी, सीरियस, मैं इसको ही ढूंढ रही थी कि ये कार्ड आ जाए एंड यही आ चुका है। किंग ऑफ पेंटिकल्स यहाँ से फिर से आ चुका है गाइज। यहाँ पे ओ एम जी गाइज, यहाँ पे थर्ड पार्टी भी हो सकती है, या आपके जो पर्सन है ना, जो गर्ल फेमिनाइन एनर्जीज में होगी, चाहे बॉय है चाहे गर्ल है, वो पर्सन गाइज बहुत, या तो बहुत इमोश-, उसके दो साइड्स होंगे। पहली बात तो बहुत इमोशंस भर, इमोशंस उसके भरे रहेंगे, ठीक है। एंड जो भी आपके Soulmate होंगे ना, वो आपके पास्ट लाइफ के पर्सन होंगे, ठीक है, या उनके साथ आपका पुनर्जन्म होगा, या आपके स्कूल कॉलेज के फ्रेंड हो सकते हैं, okay. And queen of cups का ही कार्ड है गाइज ये, जो आपको वहां पे दिखा था, ठीक है, यहाँ पे क्वीन ऑफ पेंटिकल्स के साथ। या तो ये जो फेमिनाइन एनर्जीज हैं, ये दो एनर्जीज, या तो ये दो अलग-अलग पर्सन हैं, ठीक है, आपके पर्सन के पास चॉइस हो सकती है बट आपको ही चूज करेंगे वो, या गाइज ये हो सकता है एक उनकी ममा है, एक आप हो, ठीक है, आपको पिक करेंगे वो अपनी ममा से, आ, सब कुछ जस्टिस, मतलब हर बात में लड़कर, ठीक है, आपको ही चूज करने वाले हैं आपके पर्सन। या ये हो सकता है, या गाइज ये हो सकता है कि उनकी लाइफ में थर्ड पार्टी भी हो, कुछ ऐसा हो, ठीक है, आपका life purpose ही ऐसे है। या आपकी ही एनर्जीज जो फेमिनाइन एनर्जीज में है ना, उसकी ही एनर्जीज में ये है कि वो बहुत ज़्यादा इमोशनल भी है, केयरिंग भी है, ठीक है। दूसरी बात, वो बहुत ज़्यादा मटेरियली भी अबंडेंट है, ठीक है, बहुत ज़्यादा पैसे वाइज उसको कोई कमी नहीं है। ब्लैक कैट आपके पास हो सकती है, आपको दिखती हो, ठीक है। एंड ब्लैक कलर आपका फेवरेट हो सकता है, पर्पल, रेड, ये कलर्स, लाइट पिंक, ठीक है, जिसको बेबी पिंक कहते हैं, ये कलर्स आपके फेवरेट हो सकते हैं। एंड ऑल्सो आपको बोला जा रहा है कि आपकी लाइफ में यहाँ पे बटरफ्लाई दिख रही है, ट्रांसफॉर्मेशन आते हुए दिख रही है इस LIFETIME में, पूरी लाइफ ट्रांसफॉर्मेशन चेंजेस आते हुए दिख रहे हैं आपकी लाइफ में। 44 नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, 8 number, 34, 42, 6, 7, 23, 7, 5, 7, 7 number. Guys see this, यहाँ पे 34 एंड 43 नंबर दोनों ही आए हैं। सो ये मिरर नंबर आ चुका है 43, 34 एंड 34, 43, ठीक है, ये आपके लिए मिरर नंबर्स हैं। सो आप इसको चेकआउट कर सकते हो। सो आपकी लाइफ में इस LIFETIME में आपको पीस मिलते हुए दिख रही है, शांति जो आप ढूंढ रहे हो, हील होते हुए दिख रहे हो आप लाइफ में खुद ही, ठीक है। आपके लिए डोर्स ओपन रहेंगे इस LIFETIME। या आप लोगों को हील करोगे, ठीक है, साथ में आपकी एनर्जीज ऐसी होंगी कि आप लोगों को हील करोगे, ओके, बहुत ज़्यादा दोनों की ही एनर्जीज ऐसी हैं। हैप्पीनेस आपकी लाइफ में आते हुए दिख रही है, खुशियाँ आपकी लाइफ में एंटर होते हुए दिख रही हैं, ओके। एंड ऑल्सो यहाँ पे ऑल टाइड अप, सब कुछ बंधा हुआ है गाइस। अगर आप सोचोगे कि ये ऐसे ही हो गया, इसका तो कोई रीज़न ही नहीं था, तो गाइस नहीं, हर एक चीज़ का रीज़न होता है, हर एक बात का रीज़न होता है, ठीक है। सब कुछ बंधा हुआ है, सब कुछ ही एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ है, ठीक है। किस्मत कहते हैं ना, किस्मत में होगा तो होगा, तो वो चीज़ है यहाँ पे। सो, यहाँ पे आपको स्ट्रेंथ रखने के लिए भी बोला जा रहा है इस LIFETIME में। आपकी जो life purpose है, स्ट्रेंथ रखना भी, लोगों को स्ट्रेंथ बांटना भी हो सकता है। आपका रिश्ते से लोग सीखेंगे, ठीक है, आपकी लव लाइफ से लोग सीखेंगे कि ऐसे लव लाइफ को निभाना चाहिए, ऐसे हमें आ, अपने पार्टनर के साथ रहना चाहिए, ठीक है। आपका जो कपल होगा गाइज, उससे लोग, आप बहुत फेमस हो सकते हो आने वाले टाइम में, because यहाँ पे स्टार कार्ड भी है, सीरियस हीलिंग का भी साइन होता है, इससे हील करोगे आप दोनों ही मिलकर लोगों को। क्रिएशन गाइज, आप दोनों ही कुछ ना कुछ आपका life purpose है, दोनों ही क्रिएट करने वाले हो कुछ ना कुछ अपनी LIFETIME में, ठीक है, साथ में रहकर। एंड फॉरगिवनेस, माफ़ करना है लोगों को, माफ़ करना सीखोगे एंड लोगों को भी सिखा सकते हो आप कि कैसे माफ़ करना है सबको, ठीक है। एंड सीरियस, यहाँ पे भी Soulmate का कार्ड आपके लिए आया है और, ठीक है, Soulmate हो सकते हैं वो आपके। And one more card, सो ग्रीफ गाइज, आपको ग्रीफ में नहीं रहना है, ओके। आपको किसी के अपने बारे में रोना नहीं है किसी सिचुएशन को लेकर। अगर आप किसी अपने पेट को भी खो दिए हो या आप खो, मतलब आगे फ्यूचर में कभी खो, तो रोना नहीं है, ग्रीफ में नहीं रहना है कि मेरी वजह से इसको कुछ हुआ है। आपका हार्ट चक्रा ही ओपन करेगा वैसे वो। अगर आपको ग्रीफ फील हो रहा है डोंट वरी, नेगेटिव मत सोचिएगा, बट वो आपका हार्ट चक्रा ओपन करेगा। मैंने आपको कहा ना आपके पास डॉग हो सकता है, सो यहाँ पे भी डॉग है एंड वो आपका हार्ट चक्रा ओपन करता हुआ दिख रहा है। यहाँ पे सी दिस, यहाँ पे मैंने आपको बाहर बताया कि वाइट डॉग हो सकता है, वो आपका हार्ट चक्रा ओपन करता हुआ दिख रहा है। सो फ्यूचर में ऐसा हो सकता है कि आप डॉग लो, ठीक है, फर बेबी को अडॉप्ट करो। सो यहाँ पे release and last one is quest, okay, and bottom of the deck is perception. So guys, आप लोगों की सोच बदलने आए हो इस LIFETIME में, ठीक है। अगर आप पार्ट, एज अ पार्टनर भी एक दूसरे के साथ रहोगे तो एक दूसरे लोगों की सोच बदलोगे आप लोग, कि ऐसे एग्जाम्पल बनोगे आप लोगों के लिए, ओके। सो ये भी दिख रहा है यहाँ पे। सो रिलीज, ओके, आपको बोला जा रहा है कि रिलीज कर, कर रहे हो आप लोग, कुछ ना कुछ आपको रिलीज करने के लिए कहा जा रहा है। अगर आप पास्ट के बारे में बहुत सोचते रहे, रहते हो, ठीक है, ये आपका life purpose है, आपको लेसन्स लर्न करने हैं कि आपको रिलीज भी करना है नेगेटिव चीज़ों को, ठीक है। पास्ट को आपको रिलीज करना है, आगे बढ़ना है, ठीक है। यूनिवर्स आपके साथ है, वो आपको समझाएगी, आपको लेसन्स देगी कि ऐसे गलत चीज़ों के पीछे नहीं जाना है, सही चीज़ों के पीछे जाओ। आपके इस LIFETIME में Soulmate होंगे जिसके साथ आपका life purpose होगा एंड आपका उनके साथ इंट्यूटिवली, टेलीपैथिकल रिलेशनशिप रहेगा इस LIFETIME में, जो आपके Soulmate होंगे उनके साथ होके। परसेप्शन, यहाँ पे भी बटरफ्लाई है गाइस, बहुत सारी बटरफ्लाईज अगर आपको दिखती हैं, बर्ड्स दिखते हैं, तो ये साइन है कि ये आपका life purpose यही है। आपके Soulmate के साथ आप इस LIFETIME में जियोगे लाइफ, ठीक है। आपके Soulmate इस LIFETIME में ज़रूर आएंगे आपकी लाइफ में। सो गाइज यहाँ से देख लेते हैं आपके लिए आपका life purpose क्या है। So Paul the Venetian, so आपको बोला जा रहा है एक्सपीरियंसिंग ग्रेस। सो आप ग्रेस को एक्सपीरियंस करोगे इस LIFETIME में, शेयर करोगे अपने गिफ्ट्स को ग्रेस के साथ, okay. Waves of inspiration and love are coming to you. Waves हैं जो इंस्पिरेशन एंड लव की आपकी तरफ आते हुए दिख रही हैं। केयर एंड कंपैशन शो करना है आपको कहा जा रहा है। Choose to be love, do what is right for everyone involve, okay. Give offer a helping hand, लोगों को ऑफर कर सकते हो हेल्पिंग हैंड, केयर करके लोगों की केयर कर सकते हो ऐसे, ठीक है, दिखा सकते हो कि आप उनकी केयर करते हो, ठीक है। Do what is right, right for everyone involve, so वही करिए जो सबके लिए सही है, ओके। एंड यहाँ पे है सेंट जर्मन, सो आपको बोला जा रहा है कर्मा रिलीजिंग, ओके, आपको कर्मा रिलीज करने आए हो अपना, ओके।
मूव करिए beyond drama, create your own path, make room for good energy. Good energy, positive energies के लिए मैंने आपको पहले भी बोला, पॉजिटिव एनर्जीज के लिए जगह बनाइए अपने अंदर, क्रिएट करिए अपना ओन पाथ। ओके, सो यहाँ पे है Almora, awakening presence, the universe is with you, wear a cloak of protection and love. So आपको बोला जा रहा है कि आपके लिए लव एंड प्रोटेक्शन आपको दी जाएगी, ठीक है, यूनिवर्स की तरफ से। यूनिवर्स आपके साथ है, अल्मोड़ा आपके साथ है, सैन जर्मन आपके साथ है, क्वानजिन आपके साथ है गाइस, पॉल द वेनिशियन आपके साथ हैं। आपको कहा जा रहा है केयर करिए, केयर लीजिए लोगों से, एक्सपीरियंस करिए आपके life purpose में ग्रेस को। टीचिंग आपका पर्पस हो सकता है इस LIFETIME में, लोगों को टीच करना, ठीक है, अपने Soulmate के साथ यूनियन में आना, ये भी आपका life purpose हो सकता है। उससे जो लेसन्स मिलेंगे उसको लोगों को बताना कि ये ये होता है, ठीक है। सो कर्मा रिलीज करना, कर्मा कैसे रिलीज किया जाता है वो भी लोगों को सिखाना। सो गाइज अगर आपको रीडिंग पसंद आई है तो like this reading and subscribe to my channel, bell icon को दबा देना गाइज। एंड अगर आप लोग इंस्टाग्राम पे हो तो वहाँ पे फॉलो कर लीजिए अगर आप, एंड डिस्क्रिप्शन में है लिंक गाइज टाइम स्टैम्प्स के जस्ट अबव, वहाँ पे प्राइस डिटेल्स भी होंगी आपके लिए, ठीक है, या फिर अबाउट सेक्शन में देख सकते हो आप लिंक को के इंस्टाग्राम के। एंड आप कमेंट सेक्शन में बताना कैसी लगी आपको रीडिंग गाइस। एंड अभी के लिए इतना ही, या अगर आप इंस्टाग्राम पे नहीं हो तो कमेंट सेक्शन में बोल सकते हो आप कि यहाँ मैम हमें रीडिंग चाहिए। ओके सो गाइज अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe, bye. Hello my beautiful souls, welcome to my channel People Tarot. So guys कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होंगे। सो गाइस आज मैं आपके लिए रीडिंग लेकर आ गई हूँ गाइस अगेन आपका life purpose क्या है गाइस, ओके, आपकी लाइफ जर्नी कैसे रहने वाली है, मतलब उसमें क्या क्या होगा, एंड ऑल्सो गाइस उसमें कौन से ऑब्स्टेकल्स आ सकते हैं, कौन से लेसन्स लर्न करने पड़ सकते हैं आपको। सो, ये सब चीज़ें आज हम देखेंगे गाइस आपके लिए। सो, यहाँ पे है गाइस आपके लिए पावर कार्ड। ओके, सो अगर आप पावर कार्ड को पिक किया है आपने इंट्यूटिवली तो बहुत अच्छी बात है गाइस। तो या फिर आपके अगर बर्थ मंथ है फरवरी, अप्रैल, जून, अगस्त, अक्टूबर एंड दिसंबर, तो गाइज आपके लिए सेकेंड पाइल। सो देख लेते हैं अगर जिनके भी बर्थ मंथ्स इनमें से आते हैं तो गाइज उनके लिए क्या आता है रीडिंग में, आपका क्या life purpose है, क्या आपका सोल पर्पस है इस LIFETIME में। सो गाइज यहाँ पे है पावर कार्ड। सो गाइस सबसे पहली बात मुझे ऐसा लग रहा है आप लोग लियो साइन के हो या आपकी लाइफ में कोई लियो साइन के पर्सन बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सिंह राशि, ठीक है, लाइक सिंह राशि का लॉर्ड कौन सा होता है? सूर्य देवता। सो यहाँ फिर सूर्य देवता की पूजा करना आपको बहुत अच्छा रहेगा, लाइक जैसे छठ पूजा में करते हैं बिहार में, एंड ऑल्सो, uh, सुबह सुबह सूर्य देवता को पानी देना। सो ये सब चीज़ें आपको बेनिफिट दे सकती हैं। ओके, यहाँ गाइज ये है कि आप एक पावरफुल पर्सनैलिटी बनने आए हो यहाँ पे इस धरती पे, ठीक है, इस अर्थ के ऊपर। आपका मिशन यही है, आपका सोल पर्पस यही है कि आपको कोई पावरफुल पर्सनैलिटी बनना है, पावरफुल पर्सन बनना है, या लोग आपको बहुत ज़्यादा पावरफुल समझते हैं। ओके, सो यहाँ पे एट नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। अगर हम सन एंड सैटर्न को साथ में रखें एस्ट्रोलॉजी में, पहली बात बहुत ही ज़्यादा पैसा होता है उस पर्सन के पास, मतलब फेम, नेम फेम गाइस बहुत लाइफ में आता है। अगर ये बात नहीं है, नेम फेम आपको नहीं, इन सब चीज़ों के बारे में नहीं। सेकेंड चीज़ गाइस, इस चीज़ में, इस कॉम्बिनेशन में क्या होता है, सन एंड सैटर्न अगर आपके चार्ट में है, आपकी कभी भी बॉस के साथ नहीं बनने वाली है। मतलब आपके जो भी बॉस होंगे, ठीक है, आपकी लाइफ में कोई भी बॉसी नेचर होगा, या कहीं पे भी आप काम कर रहे हो, जॉब पे हो, तो वहाँ पे आपकी बॉस से नहीं बनने वाले सी, ठीक है। सो इसलिए थोड़ा सा आपको ये सब चीज़ें सहनी पड़े, ठीक है, या फिर आपकी, क्योंकि ये पास्ट का ही है सारा कुछ, ठीक है। सो आपके कार्ड्स गाइस, यहाँ से एक मून ही आया है आपके लिए, ठीक है। तो और देख लेते हैं गाइस आपके लिए। ओके सो गाइस यहाँ पे है आपके, मैं आपको बता रही, बता रही थी कि सन एंड सैटर्न का कॉम्बिनेशन, सो यहाँ से वो भी दिख रहा है। Okay okay judgement, moon and judgement दोनों ही मेजर अरकाना कार्ड्स हैं। Magician, third major arcana guys, back to back major arcana आ रहे हैं आपकी रीडिंग में। आपका life purpose क्या है? Five of swords. Okay, and sun and Saturn में गाइस अगर आपको पता हो, सन फादर होते हैं शनि देवता जी के, ओके, एंड सूर्य देवता शनि देव जी को बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं और शनि देवता भी सूर्य देवता को नहीं पसंद करते हैं। तो इस कॉम्बिनेशन में फाइट्स होना बहुत आम है, ठीक है, कॉमन है ये सब चीज़ें। बट यस, फेमस तो होता है इंसान, ठीक है, चाहे किसी की चीज़ के थ्रू हो, फेम इस पर्सन को मिलकर ही रहता है इस LIFETIME में। एंड यहाँ पे है page of swords, bottom of the deck is knight of wands and middle energies क्या है गाइस आपकी? Knight of pentacles. Okay guys, so सबसे पहली बात गाइस यहाँ पे दिख रहा है मुझे मैजिशियन। सबसे आपकी राशियाँ हो सकती हैं Sagittarius, Pisces and Gemini, and Gemini, Libra, Aquarius guys यहाँ पे प्रोमिनेंट है दिख रहा, स्वॉर्ड्स की एनर्जीज हैं। And also Taurus, Virgo, Capricorn is also important here. And guys wands भी हैं, सो ऑफ कोर्स, uh, वैसे तो सारे के सारे ही साइंस आ चुके हैं। अर्थ एंड वाटर एनर्जीज कम है, वाटर सिर्फ कैंसर साइन है यहाँ पे। ओके, स्कॉर्पियो यहाँ से दिख रहा है। सो ऑफ कोर्स सबसे पहली बात, आपको अपनी लाइफ में हिडन चीज़ें रखना बहुत पसंद है, ठीक है। हाइड करते हो हर एक चीज़ को, या आपकी लाइफ में ना हर एक चीज़ हाइड होकर चलेगी आपकी लाइफ में, ठीक है। लाइक मुझे ऐसा लग रहा है कि आप आप मैनिफेस्ट करते हो ना, वो भी बहुत हिडन वे में ही करते हो, आप किसी को जल्दी बताते नहीं हो या आप जल्दी बता देते हो, ठीक है। इसके ऑपोजिट भी हो सकता है, ठीक है। सो हाइड नहीं रख पाते हो आप लोग बात, ये भी हो सकता है, या आप ये हो सकता है कि आप हाइड रख पाते हो बात। सो गाइज इन दोनों में अगर आपसे मैच कर रही हो, बिकॉज यहाँ पे मैं प्रोबेबिलिटी बताती हूँ, ठीक है, आपसे अगर मैच करिए जो भी, वो आपको अपने से लेनी है, ठीक है। एंड यहाँ पे है मून, सो हाइडिंग दिख रहा है एंड ऑल्सो इंट्यूशन भी दिख रहा है। आपकी इंट्यूशन बहुत हाई रहने वाली है। ऑफ कोर्स यहाँ पे मैजिशियन दिख रहे हैं हमें आप यहाँ पे। सो मैनिफेस्टेशंस जो भी आप करोगे आप उसको अट्रैक्ट करोगे, उन सब चीज़ों को अट्रैक्ट करते हुए दिख रहे हो। यहाँ पे मैजिशियन के पास सभी के सभी टूल्स हैं, pentacles, wands, swords and also cups, okay. चारों के चारों ही साइंस है यहाँ पे। सो ऑफ कोर्स आप लोग के सब पास सभी के सभी टूल्स हैं, आप उनको यूज़ करके अपनी लाइफ में कोई भी बुलंदी हासिल कर सकते हो, ठीक है, कुछ भी आप हासिल कर सकते हो एंड मैनिफेस्ट कर सकते हो उन सब चीज़ों को। एंड फाइव ऑफ स्वॉर्ड्स है गाइस, आपको लड़ाई झगड़े से लड़ बचना है, ठीक है। आपका life purpose है मैनिफेस्ट करना and also law of attraction का यूज़ करना एंड लोगों को सिखाना। एंड यहाँ पे आपको जजमेंट मिलते हुए दिख रही है, यूनिवर्स से आपको शाबाशी मिल रही है कि यस आप लोगों ने, आप लोग बहुत अच्छे से काम करते हुए दिख रहे हो आप, ठीक है। अभी तक जो भी आपने काम किया है इस रीडिंग के थ्रू आपको कहा जा रहा है कि यस आपने बहुत अच्छा काम किया है, एंजल्स आपको प्रोटेक्ट कर रही हैं, okay. And also five of swords है, तो मुझे यहाँ पे ये लग रहा है कि आप लोगों को कहा जा रहा है आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा कंपटीशन आएगा, लाइक सेवन ऑफ वॉन्ड्स भी है यहाँ पे, आपको लड़ना पड़ेगा उस कंपटीशन से, ठीक है। एंड इस लाइफ में आपका पर्पस है कि आपको अपनी लाइफ में ये जो चीज़ें हैं इनको, इनसे लड़कर आगे बढ़ना है, आपका सोल का पर्पस है, ठीक है ये। एंड टू ऑफ पेंटिकल्स है, बहुत बिजी रहने वाली लाइफ है ये आपकी, ठीक है। आपका पर्पस ही ये है कि यस आप बिजी रहोगे अपनी लाइफ में, किसी ना किसी सिचुएशन में आप उलझे रहोगे। यहाँ तो आपके पर्पस में ये भी है कि आपके पास ऑप्शंस आएंगे बहुत सारी, आपको पिक करनी है एक, ओके। एंड आपकी विषय आपको क्या पिक करना है, बट ऑल्सो ये भी कहा जा रहा है आपका life purpose ये भी है कि आपको अपनी एनर्जीज को बैलेंस में रखना है, अपनी ये नहीं यंग एनर्जीज को। एंड अगर आप बहुत ज़्यादा गुस्से में आ गए तो गाइज वो आपके लिए फाइटिंग स्पिरिट बन जाओगे आप, ओके। एंड जो काइंडनेस है वो ख़त्म होती जाएगी आपके अंदर। सो आपकी इम्बैलेंस दिख रहा है यहाँ पे। सो आपको कहा जा रहा है बैलेंस करना है, आपका यही पर्पस है, आपको यही लेसन लर्न करना है। और अगर आप अपनी एनर्जीज को बैलेंस नहीं करोगे तो यही एक ऑब्स्टेकल बनेगी आपके हर एक काम में, ओके। सो यहाँ पे है किंग ऑफ वॉन्ड्स, तो ऑफ कोर्स ये किंग आपको बताता है कि पैशन, पैशनेट हो गए आप अपनी लाइफ में हर एक चीज़ को पाने के लिए, ठीक है। हर एक चीज़ को हर एक काम को करने के लिए पैशनेट रहोगे, फायरी एनर्जीज रहेंगी। आप एक किंग की सिचुएशन में बैठे हो, ठीक है, चाहे गर्ल है चाहे बॉय है, एंड अट्रैक्टिव हो गाइस, आपके पास हर एक चीज़ है, आपको कोई कमी नहीं दिख रही है यहाँ पे। बट यस, आपको कहा जा रहा है ये आपकी ऑब्स्टेकल बन सकती है। अगर आप आ, आपको कहा जा रहा है थोड़ा हील भी करिए अपने आप को, ये भी है यहाँ पे, थोड़ा हीलिंग भी आपके लिए चाहिए। अगर आपको किसी ने हर्ट किया है तो गाइस उसके बारे में ज़्यादा ओवर थिंकिंग नहीं करना है। यही तो आपका लेसन है इस LIFETIME में कि आपको लर्न करना है कि अपने आप को पहले हील करना है, देन आफ्टर दैट आप आगे का काम स्टार्ट करो, ठीक है। थ्री ऑफ स्वॉर्ड्स है, यहाँ पे हर्ट होते हुए दिख रहे हो, आपको किसी ने अगर हर्ट किया है, किसी ने आपका फ़ायदा उठाया है इस LIFETIME में, उसको गाइस उसका कर्मा पे करना ही पड़ेगा, बिकॉज आप लोग उसका कर्मा पे मतलब उसको अपना कर्मा भुगतना पड़े उसलिए प्रे करते हो कि यस इसको भी पता चले कि ये क्या हो रहा है मेरे साथ एंड उसने क्या किया है आपके साथ। एंड यहाँ पे पेज ऑफ स्वॉर्ड्स है एंड आपकी बातें गाइस यूनिवर्स सुन भी रही है, बिकॉज यहाँ पे यूनिवर्स खुद यहाँ पे आए हैं, ठीक है, आपको जगाने के लिए। एंड लाइक ऐसे है कि कॉफिन से आप निकले हो, ठीक है, आप भगवान को प्रे कर रहे हो, कॉफिन से आप निकल चुके हो, यस आप भगवान आपके सामने आए हुए हैं, okay. And page of swords है, आपका ये भी life purpose हो सकता है कि आप रिसर्च के फील्ड में जो रिसर्च करो, जो हिडन चीज़ें हैं ना, लाइक uh, uh, कौन सी होती है गाइस वो फील्ड, यूपीएससी में आई थिंक जो जैसे वो हड़प्पा में हड़प्पा कल्चर है, जो इंडस कल्चर है, इंडस सिविलाइजेशन है गाइस, उनमें हिस्ट्री में जो हमें बताया गया कि उनको कैसे क्लियर करना है, ठीक है, स्टडी होती है उसके लिए, आई थिंक ए से होता है गाइस। अगर आपको कमेंट सेक्शन में याद, अगर आपको याद आए तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना। Anthropology, I don't know, yes A से ही होता है कुछ, ठीक है, सॉरी मुझे अभी माइंड में नहीं आ रहा है, यस, बट ये पता लग रहा है कि यस ए सी है। एनीवेज जो भी है मैं आपको लिख दूंगी बाकी है ना डिस्क्रिप्शन में कि क्या कहते हैं, ब्रैकेट डालकर आपके टाइम स्टैम्प्स के साथ ही सेकंड पाइल। सो यहाँ पे अगर आप मुझे याद आ गया, ओके, सो ऑफ कोर्स यहाँ पे ये दिख रहा है कि आप लोग रिसर्च के फील्ड में भी जा सकते हो, साइंटिस्ट भी बन सकते हो, ठीक है, साइंटिस्ट का भी यहाँ पे दिख रहा है। सो मैनिफेस्टेशंस बहुत हाई लेवल पे दिख रही हैं आपकी तरफ से, ठीक है, आप लॉ ऑफ अट्रैक्शन का भी यूज़ करते हो दिख रहे हो इस LIFETIME में, आपकी ये पर्पस हो सकता है आपका। एंड इस लाइफ में, इस LIFETIME में आप लोग अपनी फायरी एनर्जीज में रहोगे एंड ऑल्सो मटेरियली भी अपने आप को स्टेबल करने में लगे रहोगे, बिकॉज यहाँ पे नाइट ऑफ पेंटिकल्स है एंड स्लो एंट्री दिख रही है किसी भी चीज़ की। कम्युनिटी, थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है गाइज, ये सेलिब्रेशन, ओके। एंड सभी कार्ड्स निकाल के गाइस देन देखते हैं आपकी रीडिंग में क्या आता है। फोर्थ चक्रा आर्केंजल रेफियल, आपका हार्ट चक्रा ओपन किया जाएगा। अगर आपका हार्ट चक्रा ब्लॉक रहेगा, ठीक है, किसी ना किसी वजह से ब्लॉक हो जाएगा, तो उसको हार्ट चक्रा को ओपन भी आपको ही करना है। All tied up, okay.
appreciation, anxiety, okay. तभी यहाँ पे फोर ऑफ सॉर्ड्स आया था, मैंने आपको बताया कि आपको किसने हर्ट किया है। तो गाइस आपको, आप यूनिवर्स से प्रे कर रहे हो कि उसका उसका कर्मा मिले, ठीक है। And bottom of the deck is fifth chakra archangel Gabriel. So guys ये बताया जा रहा है कि आर्कएंजल गैब्रियल आपके साथ हैं और आपके थ्रोट चक्र के ऊपर वर्क करने के लिए बोला जा रहा है आपको अपने थ्रोट चक्र, अपनी इंट्यूशन एंड ऑल्सो अपना हार्ट चक्र, ठीक है। आपका फर्स्ट, सॉरी आपका सेकेंड चक्र, सो सॉरी आपका सिक्स चक्र, आपका फिफ्थ चक्र एंड आपका फोर्थ चक्र, फोर फाइव सिक्स, ये थ्री चक्रास हैं जिस, जिनके ऊपर आपको काम करने के लिए बोला जा रहा है। लाइक आपके हार्ट चक्रा तभी ओपन होगा अगर आपकी, आप खुलकर हर एक बात कर रहे हो या आपके साथ हर एक बात ऐसे ही की जा रही है। एंड ऑल्सो आपको ब्लेसिंग्स भी तभी रिसीव होंगी जब आपकी लाइफ में आपका हार्ट चक्रा ओपन होगा। ओके, सो आपको बोला जा रहा है अपने थ्री चक्रास के ऊपर वर्क करिए। आप अगर बहुत ज़्यादा कड़वा बोलते हो तो अपने थ्रोट चक्र के ऊपर वर्क करिए गाइज, ओके। एंड अगर आप लोग बहुत ही ज़्यादा इंट्यूशन आपकी स्ट्रॉन्ग है तो उसको भी शो करिए कि ये मेरा वर्क है, ऐसे मैं करती हूँ, ठीक है। इंट्यूशन ऐसे हाई है मेरी, सो जो भी है गाइज, ठीक है। यहाँ पे fourth chakra archangel Raphael, okay, archangel Raphael आपके साथ हैं गाइज, आर्केंजल मेटाट्रॉन आपके साथ है, आपके इंट्यूशन को हाई करने में लगे हुए हैं, ठीक है। सो पेशेंस रखिए, आपका थ्रोट चक्रा को अच्छा करते हुए दिख रहे हैं। अगर आपके थ्रोट चक्रा में कोई अड़चन आ जाती थी बोलते टाइम तो गाइस वो अब नहीं होगा, ओके। सो एंग्जाइटी फील नहीं करनी, आपको अप्रिशिएशन ही मिलेगा गाइस इस LIFETIME में। आपका life purpose ही ये है कि एंग्जाइटी फील नहीं करनी है एंड ऑल्सो उससे बाहर निकलकर डिप्रेशन से अगर आपकी लाइफ में ऐसा कुछ होता भी है, अप्रिशिएट, अप्रिसिएशन मिलता हुआ दिख रहा है गाइस आपको, ठीक है। अप्रिशिएट किया जाएगा आपको सारी की सारी लाइफ। एंड यहाँ पे कम्युनिटी भी दिख रही है, आप किसी कम्युनिटी में जिस कम्युनिटी से हो उसको सर्व भी कर सकते हो, ये भी आपका सोल पर्पस है। लाइक एनजीओस में एक, ये एक तरह से कम्युनिटी ही है, एनजीओ कम्युनिटी, ठीक है। सो वहाँ पे भी आपको सर्व करने के लिए बोला जा रहा है कि आप इन सब चीज़ों में सर्व कर सकते हो, ठीक है। सो यहाँ पे आपको कहा जा रहा है ऑल टाइट, अब सब कुछ बंधा हुआ है गाइज। अगर आपको लग रहा है कि यस यही सब चीज़ें नहीं होती हैं, ठीक है, life purpose खुद ही बनाना पड़ता है, ऐसा नहीं होता है गाइज, सब कुछ लिखा जा चुका है, आपको बा-, बांधते नहीं है भगवान, बट यस आपको जो उन्होंने कर, आप सोचते बहुत कुछ हो बट होता वही है जो ऊपर वाला चाहता है, ठीक है। एंड सेवन नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, eleven number, 5 number 23, 38, 18, 15, 40, 4, sorry 49, and then 4, and then 15, and then 6, and then guys 12 and also 3। Okay, so ये नंबर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। इनलाइटमेंट, सो गाइस यहाँ पे जो दिख रहा है इनलाइटमेंट का कार्ड आया है। ऑफ कोर्स आपको बोला जा रहा है कि आप लोग इस LIFETIME में आँखें खोलने आते हैं ना, जैसे आँखें खोल कर देखना हर एक चीज़ को, एंड ऑल्सो यूनिवर्स आपके साथ है, भगवान जी आपके साथ हैं, वो आपका साथ देते हुए दिख रहे हैं यहाँ पे भी। एंड जैसे आप उनके सामने खड़े हो एंड वो आपके सामने हाथ जोड़ के खड़े कि यस आपको क्या चाहिए आप बताइए, आपको वो अपने बच्चे की तरह समझते हैं एंड आप भी उनको एज अ फादर की तरह ही ट्रीट करते होगे, ठीक है। यूनिवर्स में जो भी आपके आर्क एंजल्स हैं या जो भी आपके, अ, भगवान जी हैं खुद ही, ठीक है, जॉय। सो गाइज आपको बोला जा रहा है इस LIFETIME में आपको एंजाइटी फील करने के लिए नहीं आए हो, आप जॉय फील करने के लिए ही आए हो। क्वेस्ट, ओके। सो गाइज यहाँ पे जैसे कुछ भी नहीं है, सब कुछ खत्म हो चुका है एंड यहाँ पे सब कुछ फिर से ग्रीन ग्रीन हो चुका है। सो यूनिवर्स से आप मैनिफेस्ट करिए कि आपकी लाइफ में जहाँ पे भी सोखा पड़ चुका है, जहाँ पे भी आपके ड्राइनेस आ चुके हैं, वहाँ पे उसको गीला करें एंड ऑल्सो उसको हरा भरा करें, ठीक है। एंड हरा भरा कहा एंड ग्रोथ आ चुका है गाइस। सो ऑफ कोर्स आपकी लाइफ में ग्रोथ दिख रही है आने वाले टाइम में, किसी के भी थ्रू होती है, हो सकती है गाइस, तो ग्रोथ आपकी लाइफ में आ रही है, ओके। एंड प्रिजर्वेंस, प्रिजर्व करने के लिए बोला जा रहा है, ठीक है। एंड ज़्यादा भी प्रिजर्व नहीं करना है अपने आप को, ठीक है। सो Soulmate गाइस दोनों में ही आ चुका है, इतने शफल करने के बाद भी Soulmate कार्ड आया है। Bottom of the deck is expansion. So expansion guys important है आपकी लाइफ में, एक्सपैंड होते हुए दिख रही है गाइस आपकी लाइफ, ओके। एंड आपके पर्सन आपके Soulmate हो सकते हैं अगर आपकी शादी किसी के साथ हो इस LIFETIME में, एंड उनके साथ आपका टेलीपैथिक रिलेशनशिप बहुत अच्छा रहेगा एंड आप उनके दिल की बात पहले ही जान जाओगे या जान जाओगी, जो भी वो सोच रहे हैं, ठीक है। अगर आपकी लाइफ में भगवान जी Soulmate भेजेंगे ना, किसी भी टाइम भी भेजेंगे, ठीक है, तो गाइस वो राइट टाइम होगा, ओके, उससे पहले नहीं भेज सकते हैं वो भी। सो, यहाँ पे मदर अर्थ गाया, be mindful of the planet, earth connection, be mindful of the planets, come back to earth, stay grounded. So आपको बोला जा रहा है कि ग्राउंडेड रहिए, ठीक है, ज़्यादा ही घूमने फिरने नहीं जाना है, ठीक है, ग्राउंडेड रहिए अपने। गाइज अगर आप बहुत ज़्यादा सैंडल्स, चप्पल्स, स्लीपर्स बहुत ज़्यादा पहन के चलते हो या चलती हो, सो आपको बोला जा रहा है कि शूज़, ठीक है, आपको बोला जा रहा है कि आप अपनी लाइफ में, अ, जैसे कहते हैं ना विदाउट कोई चप्पल नंगे पैर घूमिए, ठीक है, उससे आपको बहुत रिलीफ मिलेगा, आप ग्राउंडेड महसूस कर पाओगे अपनी एनर्जीज को, ठीक है। And also be mindful of the planet, come back to earth. So guys आपको बोला जाए अर्थ पे वापस आओ, अगर आप कहीं पे जाना चाहते हो, सोच रहे हो ट्रैवल करने के लिए, तो रुक जाइए थोड़ा सा के, तो आपको बोला जा रहा है थोड़ा सा अपने अर्थ के साथ भी आप पौधे लगा सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, ठीक है, घूमने जा सकते हो नेचर में। So magic manifesting your dream, Isis goddess आई है गाइस आपके लिए। Your dreams, visions and goals are becoming reality, stay focus. So guys आपको बोला जा रहा है आपके जो ड्रीम्स हैं, जो विजन्स हैं एंड गोल्स हैं, वो रियलिटी बनने जा रहे हैं, ठीक है। सो स्टे फोकस, आपको फोकस रहने की ज़रूरत है यहाँ पे, ओके, फोकस रहना है, ठीक है। आपके जो भी विजन्स हैं, ड्रीम्स हैं, उनको मैनिफेस्ट किया जा रहा है एंड आपके जो गोल्स हैं उनको भी, ओके। सो यहाँ पे डिवाइन डायरेक्टर आए हैं, intervention and purpose, divine intervention is occurring, know that you are being guided, happiness is your purpose. So आपको बोला जा रहा है कि आपकी लाइफ में इंटरवेंशन की जा रही है एंड पर्पस है कोई उसका, ठीक है। आपका लाइफ पार्ट, life purpose ही ये है, आपका सोल पर्पस ही ये है गाइस। आपके सामने जब कोई आएगा आपको तभी समझ आएगा कि यस ये रियलिटी है, okay. Divine intervention is occurring, know that you are being guided. Divine की इंटरवेंशन है वो अकर की जा रही है गाइस, आपको पता होना चाहिए कि आप गाइडेड हो। हैप्पीनेस आपका पर्पस है, खुशियों का साथ दीजिए, ठीक है, खुशियाँ मनाइए हर time. Care and compassion, choose to be love, do what is right for everyone involve, offer a helping hand. So आपको बोला जा रहा है लव को चूज करिए हर टाइम, ठीक है, वही काम करिए जिसमें हर किसी की भलाई हो, ठीक है। उसके बिना आप हेल्पिंग हैंड भी दे सकते हो लोगों को, ठीक है। सो गाइज अगर आपको रीडिंग पसंद आई है तो लाइक दिस रीडिंग। अगर आप इंस्टाग्राम पे हो तो वहाँ पे फॉलो कर सकते हो एंड ऑल्सो डीएम करके मुझे बोल सकते हो कि आपको पर्सनल रीडिंग चाहिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक है गाइज इंस्टाग्राम का एंड अबाउट सेक्शन में भी लिंक है। एंड गाइज अगर आप वहाँ पे नहीं हो इंस्टाग्राम पे तो आप कमेंट सेक्शन में ही आप मुझे बता सकते हो, ठीक है। सो गाइज अभी के लिए इतना ही। अगर आपको रीडिंग पसंद आई तो like this reading, subscribe to my channel, bell icon को दबा देना। एंड अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev guys, Radhe Radhe, bye.